Hello students, hello learners, आज हम बात करेंगे इंटर कन्वर्जन ऑफ अल्कोहल्स। यहाँ पे मैंने सारी रिएक्शंस लिख के नोट करी हुई हैं ताकि आपका टाइम शॉर्ट हो सके और इन स्टेप्स को मैं एक्सप्लेन करूँगी। यहाँ पे conversion of lower alcohol into higher alcohols ascending order, कौन से स्टेप्स आपको फॉलो करने होंगे ये हम यहाँ पे बात करेंगे। यहाँ पे आपको जितनी भी अल्कोहल्स में रिएक्शंस होती हैं उनका सबका समराइज फॉर्म होती है। तो सबसे पहले आप अगर आपके पास कोई लोअर अल्कोहल है उसकी रिएक्शन कराएंगे हाइड्रोजन हैलाइड्स के साथ और उस हाइड्रोजन हैलाइड से रिएक्शन कराने पे ये रिएक्शन होगी आपकी सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, जिसमें आपको एल्काइल आयोडाइड मिल जाएगा। और एल्काइल अगर आपने हाइड्रोजन आयोडाइड ले रखा है तो, और एल्काइल आयोडाइड, आयोडाइड की रिएक्शन आप पोटेशियम साइनाइड से कराएंगे तो फिर से एक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होगी, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, जिसमें आपको एल्काइल साइनाइड मिलेगा। इस एल्काइल साइनाइड की रिएक्शन जब आप कराते हैं हाइड्रोजन यानी कि रिडक्शन कराते हैं in the presence of reducing agent, तो cyanide group will convert into C H two N H two group. जो साइनाइड का सी होगा वो सी एच टू यानी मिथाइलिन और एन एन एच टू में कन्वर्ट हो जाएगा, जिससे हमें प्राइमरी अमीन मिलेगी जिसका नंबर ऑफ कार्बन अल्कोहल के इनिशियल अल्कोहल के रिएक्टेंट अल्कोहल से एक कार्बन एक्स्ट्रा होगा, मोर होगा। फिर हम उसकी रिएक्शन करा देंगे, कराएंगे नाइट्रस एसिड के साथ जो कि एच एन ओ टू होता है। तो यहाँ पर एक फिर से सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होगी जिसमें अमीनो ग्रुप को हाइड्रोक्सिल ग्रुप कन्वर्ट करेगा और हमें one carbon more containing alcohol मिल जाएगा। तो ये सारे स्टेप्स आपको फॉलो करने होंगे। यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल डिस्कस कर रही हूँ, conversion of methanol to ethanol. तो इसमें आप देख रहे हैं ये मैथेनॉल, मैथेनॉल की हमने एच आई से रिएक्शन करी, मिथाइल आयोडाइड बना। मिथाइल आयोडाइड को जब आपने के सी एन के साथ ट्रीट करा तो मिथाइल साइनाइड मिला और उसका रिडक्शन करने पर आपको इथाइल अमीन मिलेगी और इसकी रिएक्शन नाइट्रस एसिड से करने पर आपको इथेनॉल मिलेगा। तो ये हो गया conversion of methanol to ethanol. Another example here कि आप इस एथेनॉल को प्रोपेनॉल में कैसे चेंज करेंगे। तो एथेनॉल का आप एच आई के साथ रिएक्शन कराएंगे, आपको इथाइल आयोडाइड मिलेगा। इथाइल आयोडाइड की रिएक्शन के सी एन से कराने पर इथाइल साइनाइड और उसका रिडक्शन करने से आपको <clears throat> propyl अमीन मिलेगी और प्रोपाइल अमीन की नाइट्रस एसिड से रिएक्शन करने पर आपको प्रोपाइल अल्कोहल मिल जाएगा। तो ये था inter conversion of lower alcohols to higher alcohols. आपको ऐसे बहुत सारे video, scientific facts, science eleven twelfth, B S C और लोअर क्लासेस की साइंस, बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री से रिलेटेड डिफरेंट वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करिए, लाइक कमेंट कीजिए। धन्यवाद। Thank you, thank you so much.